प्रदेश कॉंग्रिस कमेटी के नव निर्वाची तर्द्यक्ष मोहन मरकाम के वलाद अबाज़ार आगवन पर जिला कॉंग्रिस कमेटी के कद समस्त कार्यकरताओं ने वाइक रेले निकाली और आदिश बाज़गर फूलमाला के साथ उनका जूरदार स्वागत किया छिले की अरचुन्दा गुंडर देही समयत काई शेत्रों के कार्यकरताओं ने प्रदेश अध्यक्ष मरकाम का भवय स्वागत किया साथ ही अपने अपनी समस्याँ से अवगत कराया इस मोखे पर मरकाम ने कॉंग्रिस कारिकरताओं से कहा कि सभी गिलेश शिक्वे को भुला कर पार्टी के प्रती अच्छी सोश रखते हुए आने वाले नगरे निकाय चुनाव त्रिस्तरिय पंश्याद चुनाव के लिए त्यारी करें साथ ही अपने सुझाब और शुकायत कोई भी कभी भी निसंकोष कर सकता है सद्यक्ष बनने के बाद माननी मोहन मरकाम जी का ये पहला दोरा कारिकरम रहा है बहुत ही अच्छा दोरा कारिकरम रहा इनके आने से हमारे कारिकरता में उड़जा का संचार हुआ है और उन्होंने कारिकरता को संदेज दिया है कि सत्ता और संगठन को साथ मिलके चलना है और जो कांग्रेस की रिती निती है जनता की भलाई करना, जनता के लिए काम करना, जनता की सेवा करना ये कांग्रेस का मूल उद्यश्य है शुके की जबेट में जरूर इसे सरकार ध्यान दे रही है और किसानों को रहात मिलेगा पूरे पडेश में ऐसी सरकार है चतिसगर की जो किसानों के लिए बहुत ज़ाजा चिंता करने वाली सरकार है बहुत सी योज नहीं अभी चलोगा इंतजार किजिए सुबाब को पता चल जाएगा थैंक यू